Delhi N C R में बुधवार को अधिकतम तापमान पैंतीस डिग्री सेल्सियस तक छू गया। इसी के साथ इस सीजन का सबसे गर्म दिन रिकॉर्ड भी हुआ। इस दौरान पच्चीस से पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं भी चली। आने वाले तीन से चार दिनों में तापमान में एक से दो डिग्री सेल्सियस और बढ़ने की संभावना है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग I am D के मुताबिक पिछले साल मार्च में अधिकतम तापमान चालीस दशमलव एक डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया था, जबकि मार्च दो हज़ार बीस में तैंतीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड हुआ था। दूसरी तरफ फिलहाल मौसम साफ रहेगा और तेज धूप निकलेगी, जिसकी वजह से गर्मी की तपिश और बढ़ेगी। I am D के अनुसार गुरुवार को मौसम साफ रहेगा और दिन में तेज हवाएं चलने की भी संभावना है। हवा की दिशा के बाद उत्तर उत्तर बदलने का अनुमान है, जिससे तापमान नियंत्रण में रहेगा। शनिवार के बाद पारा बढ़ने की भी उम्मीद है, लेकिन हीट वेव की संभावना अभी फिलहाल नहीं है। वहीं दिल्ली में बुधवार को न्यूनतम तापमान सामान्य से पाँच डिग्री ज्यादा बीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस और अधिकतम तापमान सामान्य से चार डिग्री ज्यादा पैंतीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। बुधवार को दिल्ली में हवा में नमी का स्तर छत्तीस से इक्यासी फीसदी रहा। दिल्ली में आज अधिकतम तापमान चौंतीस और न्यूनतम तापमान उन्नीस डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। मौसम साफ बना रहेगा। बात करें अगर नोएडा की तो नोएडा में आज अधिकतम तापमान छत्तीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान तेईस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस रहने का अनुमान है और यहाँ भी मौसम साफ रहेगा। वहीं गुरुग्राम में आज अधिकतम तापमान पैंतीस और न्यूनतम तापमान बाईस डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। आसमान साफ रहेगा। वहीं केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण board C P C B के अनुसार आज दिल्ली में वायु गुणवत्ता सूचकांक यानी कि ए क्यू आई खराब श्रेणी में रहा है और दिल्ली का ए क्यू आई दो सौ बारह है। अगले तीन दिन में हवा में नमी की रफ्तार कम होने की वजह से ए क्यू आई खराब श्रेणी में ही बना रहेगा। वहीं नोएडा का ए क्यू आई एक सौ उनहत्तर दर्ज हुआ है और गुरुग्राम का ए क्यू आई एक सौ चौहत्तर। बीस मार्च को हवा की रफ्तार बढ़ने से वायु गुणवत्ता में आंशिक रूप से सुधार की संभावना जताई जा रही है। Bureau report, Market Times T V. सर्दियों में जब लगे वार्डरोब को अपडेट है करना, तब बिग ब्लिस के क्लोथिंग सेक्शन को एक्सप्लोर है करना। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।